हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है HTML के अंदर आज हम सीखने वाले हैं सेमेंटिक मार्कअप क्या होता है। इससे पहले हमें पता है कि HTML क्या होती है, एक मार्कअप लैंग्वेज होती है, लेकिन उसके अंदर भी हम क्या पढ़ते हैं, सेमेंटिक मार्कअप को पढ़ते हैं। सबसे पहले ये देखते हैं कि सेमेंटिक मार्कअप क्या होता है। It is the markup that relate relates to the meaning of content, यानी कि ये सेमेंटिक मार्कअप क्या होता है, एक मार्कअप होता है जिसका क्या मतलब होता है, ये मीनिंग ऑफ कंटेंट को क्या करने का काम करता है, रिलेट करने का काम करता है। जैसे कि हमारे पास क्या होते हैं, हमारे टैग होते हैं, तो टैग का क्या काम होता है, कुछ टैग हमारे ऐसे होते हैं जिसको देखते ही हमें समझ में आ जाता है कि इसके अंदर क्या काम हो रहा है, यानी इसके अंदर किस प्रकार का कंटेंट है। और कुछ टैग ऐसे होते हैं कि अगर हम स्टार्टिंग में उसको देखते हैं, हमें पता नहीं होता है, बिल्कुल भी उसके बारे में नॉलेज नहीं होती है, तो हम ये अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं कि इसके अंदर एक्चुअली में क्या कंटेंट स्टोर किया गया है। जैसे कि हमारे जो टैग होते हैं ये टू टाइप्स के होते हैं, जो हमारे टैग होंगे ये टू टाइप्स के होंगे। फर्स्ट क्या होता है हमारा, यहाँ पर जो फर्स्ट टैग होता है हमारा सेमेंटिक टैग होता है, एंड सेकेंड टैग जो होता है हमारा सेकेंड सेमेंटिक टैग होगा। सेकेंड हमारा जो टैग होता है वो होता है non semantic tag. Semantic tag का क्या मतलब है, यहाँ से सेकेंड नॉन सेमेंटिक टैग हो जाएगा हमारा। अब यहाँ पर सबसे पहले हम बात करते हैं कि सेमेंटिक टैग क्या होता है। ऐसे टैग होते हैं सेमेंटिक टैग हमारे जिसको देखते ही हमें उसके मीनिंग का पता चल जाता है, यानी जो मीनिंग से क्या करते हैं, रिलेट करते हैं, relates to the meaning of content, यानी कि जो कंटेंट होते हैं वो अपनी मीनिंग से रिलेट करते हैं। जैसे कि हमारा पैराग्राफ टैग हो गया, अगर हम पी लिखते हैं, यहाँ पर पी टैग को लिखते हैं तो हमें ये अंदाजा लग जाता है कि हम पैराग्राफ लिखने वाले हैं। इसी प्रकार से एच एच वन को लिखते हैं तो हमें ये पता चल जाता है कि हम हेडिंग टैग को लिखने वाले हैं। इसी प्रकार से अगर हम I M G image को लिखते हैं तो हमें पता चल जाता है कि हम इमेज टैग को लिखने वाले हैं, यानी कुछ इमेज हम ऐड करने वाले हैं। यहीं पर अगर हम बात करें नॉन सेमेंटिक टैग की, तो नॉन सेमेंटिक टैग वे टैग होते हैं जिसको देखते ही हमें ये नहीं समझ में आता है कि एक्चुअली में इसके अंदर जो कंटेंट स्टोर है वो क्या है, क्या होने वाला है। जैसे हमारा ड्यू होता है, ड्यू एलिमेंट यानी ड्यू टैग होता है, और हमारा क्या होता है, स्पैन होता है। अगर आपने इसको नहीं पढ़ रखा है तो आप इसकी मीनिंग से ये नहीं पता कर सकते हैं कि ड्यू क्या काम करता होगा और स्पैन का क्या काम कर, होता होगा। अगर इसको हम एग्जाम्पल से समझें तो यहाँ पर एक वेबसाइट को हम ओपन करते हैं, जो हमारी वेबसाइट है। यहाँ से अगर यहाँ पर मैंने सीबीएसई की वेबसाइट को ओपन किया, यहाँ पर इंटर किया मैंने और इसकी ऑफिशियल वेबसाइट को हम ओपन करते हैं। यहाँ से मैंने मेन वेबसाइट को ओपन कर लिया। अगर मैं यहाँ पर आप कोई अदर वेबसाइट, जो भी अच्छी वेबसाइट्स होती हैं उसको ओपन करके देख सकते हैं। मैंने राइट क्लिक किया, इंस्पेक्ट किया, तो यहाँ से हम आपको दिखाते हैं जितनी भी अच्छी वेबसाइट होती हैं वो हमेशा सेमेंटिक टैग का यूज करती हैं। यानी कि जो हमारे सेमेंटिक टैग होते हैं, जैसे कि आप यहाँ से देख सकते हैं, मैंने इस एरो पर क्लिक किया, उसके बाद अगर मैं यहाँ पर आपको दिखाऊं तो यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ से एक section टैग को बनाया गया है।
अब यहाँ पर section टैग को देखते ही आपको ये समझ में आ जाएगा कि इसके अंदर क्या किए गए हैं, section ऐड किए गए हैं, यानी एक section टैग है, यानी कि ये क्या होता है हमारा semantic टैग होता है, यानी कि जिसको देखते ही हमें उसके मीनिंग का पता चल जाता है। सेकेंड अगर आप यहाँ पर देखें तो यहाँ पर क्या है, एक header टैग का यूज किया गया है। अब header एंड फुटर दो चीजें होती है हमारी वेबसाइट के अंदर, जो टॉप पर होता है हमेशा वेबसाइट के स्टार्टिंग में टॉप पर जो भी चीजें होती हैं वो हमारे header के अंदर आती हैं, और वेबसाइट के सबसे लास्ट में यानी बॉटम में जो भी चीजें आती हैं वो फुटर के अंदर होती हैं। तो यहाँ से अगर आप देखें तो header के अंदर ये सारी चीजें यहाँ पर अगर आप देखें तो ब्लू कलर से हाईलाइट हो रही है, ये सारा हमारा क्या है, header का पार्ट है। उसके बाद अगर आप देखें तो यहाँ पर और नीचे आकर के और भी सारी चीजें आप देख सकते हैं इसी प्रकार से। तो इस प्रकार से जो हमारी अच्छी अच्छी वेबसाइट होती है वो सारे semantic टैग का यूज करती हैं। यहाँ से header बनाया गया है। अब यहाँ पर header की जगह अगर आप डिव यूज करते हैं तो भी कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, हमारी वेबसाइट पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन ये जो इसका इफेक्ट है वो कहाँ पर पड़ता है, अगर हम यहाँ पर डिव भी वही काम करेगा, header भी वही काम करेगा, फुटर भी वही काम करता है, और हमारा जो section टैग होता है वो भी वही काम करता है, सारे सेम काम करेंगे। आप इन सभी की जगह डिव को रख सकते हैं, लेकिन क्या आप समझ पाएंगे कि यहाँ पर हमने अपने header को डिक्लेयर किया हुआ है, header बनाया हुआ है, यहाँ पर मैंने section बनाया हुआ है, उसको आप अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड नहीं कर पाएंगे। यानी कि अगर आप खुद ही उस वेबसाइट को देखेंगे तो आपको खुद ही नहीं समझ में आएगा कि कहाँ पर हमने क्या चीजें की हुई है, क्योंकि डिव आपने काफी सारे बना रखे हैं। डिव का मतलब क्या होता है, ये सेम वैसे ही होता है जैसे हमारे header काम करते हैं, section काम करते हैं, सभी वैसे ही काम करते हैं। लेकिन इसका जो एक्चुअल यूज होता है, जब भी हम कुछ भी सर्च करते हैं तो जो हमारा क्रोम ब्राउजर होता है या सफारी हो गया, फायरफॉक्स हो गया, इसको कैसे पता चलता है कि किस वेबसाइट को हमें टॉप में ले आना है, टॉप रैंकिंग में ले आना है, यानी सबसे पहले दिखाना है, फिर किसको उसके बाद दिखाना है, किसको थर्ड नंबर पे दिखाना है, ये किसकी वजह से डिपेंड होता है, ये हमारे जो टैग हमने यूज किए हुए हैं वो कितने रिलेटिव हैं, यानी कि वो जो टैग आपने यूज किए हुए हैं अपनी वेबसाइट के अंदर, उसको क्या होता है, जो ब्राउजर होता है वो खुद पढ़ता है, ताकि उसको जो भी कंटेंट होता है, अगर आपने semantic टैग का यूज किया हुआ है तो उसको आसानी से समझ में आ जाएगा कि इस वेबसाइट के अंदर यहाँ पर क्या चीजें बताई गई हैं और जो यूजर है जो सर्च कर रहा है वो क्या सर्च करना चाहता है। तो उस हिसाब से जो हमारी वेबसाइट होती है उसको क्या करता है, जो ब्राउजर होता है वो रैंक पर ले आता है। इसी प्रकार से अगर हम यहाँ पर देखें तो यहाँ पर आप इन सभी को देख सकते हैं, यहाँ पर हमारे जो टैग लिखे गए हैं, अगर यहाँ पर आप चेंज करके भी देख सकते हैं, जो हमारा क्या होता है यहाँ पर सेमेंटिक और नॉन सेमेंटिक टैग होते हैं। हमेशा हम सेमेंटिक टैग का यूज करते हैं और ये नहीं देखते हैं कि हमारी वेबसाइट का लुकअप कैसा होगा, क्योंकि सेमेंटिक टैग अगर यूज कर रहे हैं हम तो उससे हम ये नहीं देखने वाले हैं कि उसका जो इफेक्ट है वो किस प्रकार से हमारी वेबसाइट के ऊपर पड़ रहा है लुकअप में, उस पर ध्यान नहीं देंगे। हम क्या करेंगे, हमेशा semantic टैग का यूज करेंगे। अगर हम यहाँ पर देखें और भी चीजों की अगर बात करें तो यहाँ से semantic टैग को हमने समझ लिया कि semantic टैग क्या होते हैं।
और इसका यूज़ हम किस लिए करते हैं। और भी इसके कुछ पॉइंट्स हैं जिसकी वजह से हमें सेमेंटिक टैग को यूज़ करना आसान होता है। सबसे पहले कि सेमेंटिक टैग की हेल्प से आप तुरंत पकड़ सकते हैं कि अगर आपके कोड को कोई और पढ़ता है तो वो तुरंत ये समझ जाएगा कि यहाँ पर किस चीज़ की बात की जा रही है, इसके अंदर कौन सी चीज़ें लिखी गई हैं। जो हमारा सेमेंटिक टैग होता है इसकी हेल्प से क्या हो जाता है, जो हमारी वेबसाइट होती है वो क्या हो जाती है, मीनिंगफुल हो जाती है। यानी कि समझने में कोई भी इसको आसानी से पढ़ करके क्या कर सकता है, समझ सकता है। उसके बाद क्या हो जाती है, सेकंड नंबर पे S C S E O friendly हो जाती है। एस ई ओ फ्रेंडली का क्या मतलब होता है कि ब्राउज़र इसको देखते ही क्या कर जाता है, जो सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन होता है, सर्चिंग में किस वेबसाइट को पहले रैंक पर ले आना है, ये हमारा ब्राउज़र आसानी से क्या कर लेता है, पहचान लेता है और उसी को टॉप पर क्या करता है, रिप्रेजेंट करता है, दिखाता है। उसके बाद क्या होता है, यहाँ पर रीडेबल हो जाती है। जो हमारी वेबसाइट का कंटेंट होता है, यानी कि जो हमारे वेबसाइट का कोड होता है वो क्या हो जाता है, रीडेबल हो जाता है। और जो जिसको क्या करना होता है, देखने की प्रॉब्लम होती है, जो लोग देख नहीं सकते हैं वो स्क्रीन स्क्रीन रीडर्स का यूज़ करते हैं। वहाँ पर क्या होता है, जितने भी टैग होते हैं हमारे वेबसाइट के ऊपर क्या किए जाते हैं, बोले जाते हैं, तो उनको वहाँ पर समझ में आता है। जब सेमेंटिक टैग का यूज़ किया हुआ होता है तो वहाँ पर सेमेंटिक मार्कअप का यूज़ किया हुआ होता है, तो वहाँ पर उन्हें ये समझ में आ जाता है कि हाँ यहाँ पर header बोला जा रहा है तो ये चीज़ें हमारी टॉप पे होंगी, header टैग का यूज़ किया गया, section टैग का यूज़ किया गया है, कहाँ पर कौन सा कंटेंट क्या किया गया है, रखा गया है। तो इस वजह से क्या होते हैं, उनको भी क्या होता है, हेल्पफुल होता है एक प्रकार से, यानी रीडेबल होता है, और प्लस जो स्क्रीन रीडर्स होते हैं उनको आसानी हो जाती है। यानी कि इससे क्या होता है, हमारा जो यूजर का एक्सपीरियंस होता है वो इम्प्रूव होता है। तो ये सभी क्या होते हैं, इसके प्लस पॉइंट होते हैं। इसलिए हमेशा हम किसका यूज करते हैं, जो भी हमारी अच्छी वेबसाइट होती है वो सभी हमेशा सेमेंटिक टैग का ही यूज करती हैं। तो यहाँ से आपको ये पता चला होगा कि, कि कहाँ पर हमें सेमेंटिक टैग का यूज करना पड़ता है और कहाँ पर नॉन सेमेंटिक टैग का यूज करना पड़ता है। दोनों का मतलब सेम होता है, लेकिन जो एसईओ होता है, यानी कि जब भी गूगल इस, यानी कि क्रोम ब्राउज़र हमारा कोई भी रैंकिंग में वेबसाइट को दिखाता है तो उसका क्या चेक करता है, वो एसईओ के बेस पे ही हमें वो दिखाता है कि कौन सी वेबसाइट फर्स्ट पे आनी चाहिए। अब आपकी वेबसाइट का जो स्ट्रक्चर्ड होगा, जितने अच्छे से वो डिज़ाइन किया गया होगा, उसी हिसाब से वो फर्स्ट पे आपके कंटेंट को क्या करेगा, शो करेगा। ये था आज का हमारा टॉपिक। इसके अगले चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं कि कौन-कौन से हमारे सेमेंटिक टैग होते हैं, उसको हम किस प्रकार से यूज करते हैं। आई होप दोस्तों, अगर आज की इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और दोस्तों के पास शेयर करना।